लेक्चर नंबर 21, आज के लेक्चर का आगाज करते हैं। प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपके साथ ऑडिट रिपोर्ट शेयर की थी। पहले हमने ऑडिट रिपोर्ट के अंदर जो मैक्सिमम एलिमेंट्स आ सकते हैं, मैक्सिमम वन बाय वन उन सबको डिस्कस किया। फिर हालांकि हमारे सिलेबस में, आ, उसने नहीं दिया ये, अ, फॉर्मेट, आईएसएस के मुताबिक उसने एक जगह पे दिया है। मैंने, अ, बेहतर समझा कि प्रैक्टिकली भी एक सैंपल आपके साथ शेयर कर दूं ताकि आपको अंदाज़ा हो कि जो एलिमेंट्स हमने पढ़े हैं वो प्रैक्टिकली किस तरीके से प्रेजेंट और रिपोर्ट किए जाते हैं। ठीक है, देखिए सम टाइम थोड़ा सा फ़र्क आता है, अ, हमारी स्टूडेंट की लैंग्वेज में और प्रैक्टिशनर्स की लैंग्वेज में, तो शायद आपको कुछ कंसेप्ट्स ऐसे मिले जिनमें कंसेप्ट तो आपने वैसे ही पढ़ा है लेकिन अल्फाज का, वर्ड्स का थोड़ा सा फ़र्क है। जो हमने नोट्स में पढ़े हुए हैं वो वर्ड थोड़े से हो सकता है डिफरेंट हो, और जो रिपोर्ट में वर्ड यूज़ हुए हैं वो थोड़े डिफरेंट हो, उससे फ़र्क कोई नहीं पड़ता। आपने कंसेप्ट मैच करना है कि क्या एलिमेंट्स सारे पूरे हैं और जो एलिमेंट्स के अंदर हमने पढ़ा है कि ये ये चीज़ प्रेजेंट की जाएगी, ये ये इंफॉर्मेशन, वही इंफॉर्मेशन इंक्लूड हो रही है कि नहीं। अल्फाज थोड़े से डिफरेंट होने से कोई प्रॉब्लम नहीं है। और मैंने आपको ये भी शायद बता दिया था कि आपने इसको याद नहीं करना, ठीक है। इसमें से जो जो चीज़ याद करनी होगी मैं खुद आपको बता दूंगा। अभी तक मैंने आपको सिर्फ एक चीज़ याद करवाई है, ओपिनियन और बेसिस और ओपिनियन, ठीक है। और अगर आप देखेंगे ना तो जो हमने ओपिनियन और बेसिस ऑफ ओपिनियन की वर्डिंग याद की है वो थोड़ी सी डिफरेंट होगी जो रिपोर्ट में वर्डिंग है उससे, ठीक है। उसकी रीज़न ये है, लेकिन बेसिक कंसेप्ट सेम होंगे। रीज़न ये है कि ये फॉर्मेट है कंपनीज एक्ट का और वो जो हमने याद किया हुआ है वो है आईएसएस वाला, ठीक है। लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। एग्जाम में अगर हमसे कहता है ना ओपिनियन ड्राफ्ट करो या बेसिक ओपिनियन ड्राफ्ट करो, तो इससे फर्क नहीं पड़ता, आप चाहे वो वर्डिंग यूज कर ले चाहे ये, लेकिन एक वर्डिंग यूज करनी है। आपने ये गलती नहीं करनी कि आईएसएस के मुताबिक भी याद कर लें ओपिनियन और कंपनीज एक्ट के मुताबिक भी, कुछ कोई एक डिसाइड कर लें और उसी को याद करें। बेहतर यही है कि जो मैंने आपको पहले बताया था आईएसएस वाला उसको याद करें, क्योंकि जब दोनों याद करेंगे तो वो अक्सर मिक्स हो जाया करेंगे और सेशन एंड तक आपको ये प्रॉब्लम रहेगी कि लाइन पे चल आईएसएस स्टार्ट किया आईएसएस वाली लाइन से और एट जहां पैराग्राफ एंड किया तो कम पता नहीं चला कब कंपनी एक्ट वाली लैंग्वेज में पहुंच गए। दोनों की बजाय एक ही याद करें जो कि प्रेफरेबली आईएसएस वाला फॉर्मेट जो मैंने आपको पहले याद करवाया हुआ है, ठीक है।
अच्छा, इसको आपने पढ़ा होगा, इसमें आपके कुछ क्वेश्चंस भी होंगे, ठीक है। क्वेश्चंस वन बाय वन पूछ लीजिए। अच्छा, जो आपका क्वेश्चन सिर्फ अल्फाज के फर्क से रिलेट कर रहा होगा ना, तो वो मैं आपको डिस्कस नहीं करूंगा। वो सिर्फ मैं ये कह दूंगा कि सिर्फ अल्फाज का फर्क है, कंसेप्ट सेम है। एग्जाम में भी कंसेप्ट सेम है लेकिन अल्फाज का फर्क है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ा करेगा, ठीक है जी। क्योंकि आपको पता है कि एक तो स्टूडेंट की जो वो लैंग्वेज होती है वो डिफरेंट है, कंसेप्ट जिस तरीके से हमने एग्जाम में प्रेजेंट करना है, और प्रैक्टिशनर्स की डिफरेंट है। इस लेवल पे वो आपसे एक्सपेक्ट नहीं करता कि आप ये प्रैक्टिशनर्स की प्रोफेशनल लैंग्वेज को यूज़ करें, ठीक है। सिंगल लैंग्वेज को भी, सिंपल लैंग्वेज को भी यूज़ कर सकते हैं। सिर्फ एक में फ़र्क पड़ता है ओपिनियन पैराग्राफ में, वो स्टैंडर्डाइज लैंग्वेज है, ठीक है। उसको हम कोशिश करते हैं कि उसमें फ़र्क ना पड़े, जो अल्फाज हैं उसी तरीके से हम उनको याद कर लें, और हमने आईएसए में याद कर लिया। बहरहाल इस रिपोर्ट को पढ़ते हुए कोई भी क्वेश्चन आपके जहन में आया हो, पूछना चाहते हो पूछ लें, लेकिन इसमें चूंकि हमारे कुछ ऐसे कंसेप्ट्स भी इन्वॉल्व हैं जो कि अभी हमने डिटेल में नहीं पढ़े, जैसे की ऑडिट मैटर है, अभी हमने डिटेल में नहीं पढ़ा, तो क्वेश्चन जो भी आपके जहन में आ रहा है आप पूछते जाएं, मैं भी उनको एक्सप्लेन करता जाऊंगा, ठीक है। एडवांस वाले क्वेश्चंस को भी एक्सप्लेन करता जाऊंगा ताकि हमारी बेस डेवलप हो जाए, ठीक। तो वन बाय वन इसमें से कोई अगर क्वेश्चन पूछना चाहते हो। जी मेरे भाई।
एलिमेंट्स ऑफ ऑडिट रिपोर्ट में फर्स्ट दिया हुआ टाइटल और एड्रेस दिया, प्रॉपर पैराग्राफ नहीं दिया हुआ था, लेकिन।
अच्छा शाबाश। उन्होंने कहा sir elements of audit report में दो एलिमेंट्स हमने पढ़े, टाइटल और एड्रेस। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो उसने टाइटल और एड्रेस ही दोनों इकट्ठे किया हुआ है। इंडिपेंडेंट ऑडिटर्स रिपोर्ट ये टाइटल है, टू the members ये एड्रेस ही है। तो क्या वो इकट्ठे हो सकते हैं? याद रखें पहले मैं इसका, इसका वन वर्ड आंसर दे दूं, यस इकट्ठे हो सकते हैं। अब स्टैंडर्ड क्या बताता है वो मैं आपको बता दूं। स्टैंडर्ड कहता है रिपोर्ट में जितने भी एलिमेंट्स हैं ना, जितने भी एलिमेंट्स हैं उसमें सिर्फ हम ओपिनियन पैराग्राफ और बेसिस ऑफ ओपिनियन इन दोनों की प्लेसमेंट सजेस्ट कर रहे हैं कि ये सबसे पहले हो, ये ओपिनियन और बेसिस ऑफ ओपिनियन सबसे, इसके अलावा जितने भी एलिमेंट्स हैं रिपोर्ट में होना जरूरी है, तरतीब होना जरूरी नहीं है। ये आईएसए ने हमें कहा हुआ है। तो इसीलिए देखें टाइटल भी मौजूद है रिपोर्ट में, एड्रेस भी मौजूद है, आपको सिर्फ प्लेसमेंट या प्रेजेंटेशन का मसला है, वो आपकी जजमेंट है, आप चाहे अलग-अलग यूज कर लें, चाहे एक ही लाइन में यूज कर लें, लेकिन सिमेट्री रखने के लिए पाकिस्तान में इसी तरतीब से एलिमेंट्स को प्रेजेंट किया जाता है जिस तरतीब से इस रिपोर्ट में मौजूद है, और हमने भी मेरा ख्याल है इसी तरतीब से इन एलिमेंट्स को कवर किया है। तो सिमेट्री रखने के लिए ये एलिमेंट्स जरूरी है, लेकिन याद रखिएगा स्टैंडर्ड सिर्फ ओपिनियन और बेसिस फॉर ओपिनियन की प्लेसमेंट को रिक्वायर करता है कि स्टार्ट में होने चाहिए।
बाकी नहीं, जैसे आगे चल के हम पढ़ेंगे कभी हमारी रिपोर्ट में एमसीओ मैटर भी आ जाएगा, कभी गोइंग कंसर्न वो का पैरा भी आ जाएगा। हम सोच रहे होंगे कौन सा पहले लिखे कौन सा बाद में लिखे, कोई फर्क नहीं पड़ता, दोनों लिखें क्योंकि इंक्लूड होना लाजमी है। पहले कौन सा लिखना आपकी जजमेंट है, आपको लगे एमसीओ मैटर वाला ज्यादा अहम है वो पहले लिख दें, आपको लगे गोइंग कंसर्न का ज्यादा है वो पहले लिख दें। तो प्लेसमेंट स्टैंडर्ड एलिमेंट्स की प्लेसमेंट रिक्वायर नहीं करता सिवाय ओपिनियन और बेसिस फॉर ओपिनियन के। कहता है ये सबसे पहले क्योंकि ये सबसे अहम है। क्लियर हो गया जी? और कोई क्वेश्चन? जी।
Appellate forums.
Appellate forum, appellate board भी इसे कहते हैं। ये शायद आपने की ऑडिट मैटर में पढ़ा होगा ये। हाँ, जब हम प्रोसीजर परफॉर्म कर रहे होते हैं ना, तो उसमें जब लीगल केसेस का इशू हो, ऐसे एरियाज हो जिनमें लिटिगेशन इन्वॉल्व है, तो क्लाइंट अगर फर्ज कीजिए एक केस हार जाता है तो आपका क्या हाल है, वो फौरन उसकी पेमेंट कर देता है? नहीं, समटाइम ऐसा, समटाइम आपको ये कहेगा, ज्यादातर ये कहेगा कि केस आपका पेंडिंग है कोर्ट में, ज्यादातर ये कहेगा। तो हम कहेंगे अच्छा लॉयर से पूछ लो, कंफर्मेशन लेटर सेंड कर लो, ईयर एंड के बाद देखो इस केस का डिसीजन क्या आया है, अगर कोई डिसीजन आया है, इसकी जो केस के फैक्ट्स हैं, जो कॉरेस्पॉन्डेंस वगैरह है वो पढ़ लो, उससे अंदाजा हो जाएगा कि केस किस किस्म का है। प्रैक्टिकली ऐसा होता है कि केसेस डिफरेंट लेवल पे लगे होते हैं। समटाइम तो फर्स्ट लेवल पे केस लग रहा होता है सेशन कोर्ट में, वहां पे अगर कंपनी हार जाए तो आपको पता है फिर वो अपील फाइल करती है हाई कोर्ट में या फिर सुप्रीम कोर्ट में। तो ये जिस अथॉरिटी को अपील फाइल की जाती है इसे कहते हैं अपीलेट ट्राइब्यूनल भी समटाइम कहते हैं, अपीलेट बोर्ड भी कहते हैं, अपीलेट अथॉरिटी भी कहते हैं। हाँ, लॉ में पढ़ा, टैक्स में पढ़ा, हाँ बिल्कुल ठीक है, ये उसका जिक्र कर रहा है। असल में ज-, इस कंपनी के खिलाफ पहले कोई केस जो है वो डिसाइड हो चुका होगा लोअर कोर्ट में, और इस कंपनी ने या दूसरी पार्टी ने अपील फाइल की होगी हर, तो वो ये कह रहा है कि हम अपीलेट जो ट्रिब्यूनल है, बोर्ड है, उसमें जाके चेक करेंगे डॉक्यूमेंटेशन वगैरह, उसका स्टेटस देखेंगे क्या है, ठीक है। लेकिन आपको जो एग्जाम में CAF लेवल पे केस आएगा वो सिंपल आएगा, उसमें अपीलेट ट्रिब्यूनल की बात नहीं की होगी उसने। जी, और कोई क्वेश्चन? अदर इंफॉर्मेशन का थर्ड पैराग्राफ।
अच्छा चलें, एक तरह से हमारी रिवीजन हो जाएगी, इसको पूरा सेक्शन ही पढ़ लेते हैं। ज्यादा फोकस मैं थर्ड पैराग्राफ पे करूंगा। सबसे पहले हेडिंग दे रहा है, देखिए हर एलिमेंट से पहले हेडिंग आएगी, ये ज़हन में रखिएगा। Information other than financial statements and auditors report दे रहा हूं। इन शॉर्ट हमने इसको क्या नाम दिया हुआ है? अदर इंफॉर्मेशन का वही बात कर रहा है। कह रहा है management is responsible for other information. Other information किस, डायरेक्टर रिपोर्ट बनाना किसकी जिम्मेदारी है? मैनेजमेंट के। Other information comprise the information included in annual report but does not include financial statement our auditors report दे रहा हूं। वही डेफिनेशन बता रहा है जो हमने डिस्कस की थी। फिर कह रहे हैं our opinion on financial statement does not cover the other information and we do not express any form of assurance conclusion. वही बात है कि हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के ऊपर तो ओपिनियन एक्सप्रेस करते हैं, अदर इंफॉर्मेशन के ऊपर ओपिनियन एक्सप्रेस नहीं करते। तो फिर नहीं करते तो पैराग्राफ क्यों दिया? ये ये बात आगे कर रहा है, ये बात आगे कर रहा है कि अगर हमने ओपिनियन नहीं देना तो ये पैराग्राफ क्यों कह रहा है? In connection with our audit of financial statement our responsibility is to read the other information. कहता है हमारी रिस्पांसिबिलिटी सिर्फ अदर इंफॉर्मेशन रीड करना है, उस पर रीजनेबल एश्योरेंस प्रोवाइड करना नहीं है। रीड करने में और रीजनेबल एश्योरेंस प्रोवाइड करने में फर्क है। रीजनेबल एश्योरेंस का मतलब है कि आप उस सारे एरियाज को वेरीफाई करें, उस सारी इंफॉर्मेशन को वेरीफाई करें। रीड करने का मतलब है वेरीफाई करने की जरूरत नहीं, सिर्फ पढ़ लो। अगर आपको अपने एग्जिस्टिंग नॉलेज की बेस पे उसमें गड़बड़ लगे वो बता दो, वरना कुछ भी नहीं करना। यही कह रहे हैं आगे, our responsibility is to read the information, other information, and in doing so read करते हुए consider whether the other information is materially inconsistent with the financial statement or our knowledge obtained in the audit or otherwise appears to be materially misstated. हमने ये देखना है पढ़ते हुए क्या ये अदर इंफॉर्मेशन हमारे जो ऑडिट के नॉलेज के साथ इनकंसिस्टेंट तो नहीं है। अगर है तो फिर देखेंगे मिसस्टेटेड तो नहीं है। इनकंसिस्टेंसी और मिसस्टेटमेंट दोनों बातें कर रहे हैं ना। इनकंसिस्टेंसी का मतलब क्या है कि देखें अदर इंफॉर्मेशन में कुछ और, फाइनेंशियल में, में कुछ और, कॉन्ट्राडिक्शन है। और अगर है तो फिर हमने फर्दर देखना है कि अदर इंफॉर्मेशन मिसस्टेटेड तो नहीं है। ठीक है, हाँ जी बिल्कुल। और अगर मिस, अब आगे भी बात कर रहा है, if based on work performed we conclude that there is material misstatement of other, अगर हमें पता ये कंफर्म हो जाए कि अदर इंफॉर्मेशन मिसस्टेटमेंट है, we are required to report the fact, फिर हम आपको ये बताने के पाबंद है। We have nothing to report in this regard. इसका मतलब क्या है कि हमने अदर इंफॉर्मेशन को पढ़ लिया, कोई इनकंसिस्टेंसी नहीं है। यानी पूरा कंसेप्ट क्या दे रहा है, पहले हमें उसने बताया डेफिनेशन अदर इंफॉर्मेशन की है क्या, फिर बताया मैनेजमेंट की क्या जिम्मेदारी है, फिर बताया हमारी क्या जिम्मेदारी है। हमारी ओपिनियन देना जिम्मेदारी नहीं है, सिर्फ रीड करना जिम्मेदारी है। फिर आगे बताया कि रीड करते हुए हमने क्या देखना है कि अदर इंफॉर्मेशन इनकंसिस्टेंट या मिसस्टेटेड तो नहीं है। फिर आगे बताया कि अदर मिसस्टेटेड है तो हम आपको बताएंगे।
We have nothing to report in this regard, मतलब हाँ। अच्छा जरा यहाँ पे देखें, उसकी साइंस देखें, उसके अल्फाज का चुनाव देखें, वो ये नहीं कह रहा other information is correct, we have nothing to report, क्योंकि अदर इंफॉर्मेशन करेक्ट है ना, वो उसका ओपिनियन आ जाएगा, ओपिनियन की वर्डिंग आ जाएगी, वो नहीं कह रहा ये, कह रहा we have nothing to report in this regard. अच्छा ये लिमिटेड एश्योरेंस भी नहीं है, याद रखिएगा, ये अल्फाज लिमिटेड एश्योरेंस भी नहीं है। हाँ हाँ, ये, ये वो कह रहा है कि हमने कुछ नहीं, रिपोर्ट ही नहीं देनी कोई, हमने इस बारे में कुछ बताना ही नहीं। हाँ जी बिल्कुल, उसमें फिर भी लिमिटेड एश्योरेंस में फिर भी कुछ ना कुछ बता रहे होते हैं मॉडरेट लेवल रख के। ठीक है, चलिए ये क्लियर हो गया। मेरे भाई जी ने पूछा था ये अदर इंफॉर्मेशन क्लियर हो गया, शाबाश। और कोई क्वेश्चन? जी,
ऑडिटर रिस्पॉन्सिबिलिटी इसमें वो है पॉइंट फॉर्चुरे एंड ओवरराइड।
ऑडिटर रिस्पॉन्सिबिलिटी में उसने कोई वर्ड यूज किए हैं फॉर, ये रेफरेंस दे सकते हैं कि को-, किस जगह पे किए हैं?
बुलेट नंबर वन में
नंबर वन, बुलेट नंबर वन में है लास्ट।
लास्ट लाइन।
अच्छा, risk of not detecting a material misstatement resulting from fraud is higher than for one resulting from error. इसमें तो हम सारे एग्री करते हैं ना, fraud is more difficult to detect than error. आगे क्या कह रहा है? कह रहा है क्यों? एज फ्रॉड में इन्वॉल्व कोलूजन, कोलूजन का मतलब मिलजुल के फ्रॉड। फॉर्जरी, फॉर्जरी का मतलब होता है फेक डॉक्यूमेंट्स बनाना, फेक डॉक्यूमेंट्स बनाना। ये फ्रॉड वाला हम चैप्टर पढ़ेंगे, उसमें आएगा फॉर्जरी। इंटेंशनल ओमिशन, जानबूझ के ओमिट करना, यानी जानबूझ के एक्सपेंसेस या लाइबिलिटीज को रिकॉर्ड ना करना, जानबूझ के ऐसे डिस्क्लोजर ना देना जिनका नेगेटिव इंपैक्ट आता हो, जैसे लिटिगेशंस के। मिसरिप्रेजेंटेशन, ऑडिटर को गलत इंफॉर्मेशन देना, मैनेजमेंट गलत इंफॉर्मेशन दे ऑडिटर को। आपको पता है ना रिप्रेजेंटेशन हम मैनेजमेंट से लेते हैं, ऑब्टेन करते हैं, और अगर ये रिप्रेजेंटेशन रिटन फॉर्म में ले, इसे क्या कहते हैं? रिप्रेजेंटेशन लेटर। रिप्रेजेंटेशन लेटर, जानबूझ के गलत रिप्रेजेंटेशन, तो फिर जाहिर है हम तो नहीं उसको वेरीफाई कर सकते जो मैनेजमेंट ने गलत इंफॉर्मेशन दी हमें। वो अगर प्रोसीजर परफॉर्म करते हुए आइडेंटिफाई हो जाए तो सो हो जाए, वरना मुश्किल होती है। Are override of internal control, override of internal control इस सब में सबसे ज्यादा अहम है हमारे सिलेबस के पॉइंट ऑफ व्यू से। इंटरनल कंट्रोल आपको पता है क्या है? इंटरनल कंट्रोल किसने डिजाइन इंप्लीमेंट करना है? अगर कोई एम्प्लॉय इसकी खिलाफ वर्जी करना चाहे तो नहीं कर सकता।
मैनेजमेंट
स्टैंडर्ड ने ना एक जगह पे लिखा हुआ है, वो आगे चल के टॉपिक आएगा, उसका बेसिक कंसेप्ट शेयर करता हूँ। कहता है मैनेजमेंट ने जब इंटरनल कंट्रोल डिजाइन इंप्लीमेंट कर दिया ना, कोई एम्प्लॉय अगर इंटरनल कंट्रोल बाईपास करना चाहे नहीं कर सकता, क्योंकि मैनेजमेंट उसके ऊपर नजर रखी हुई है। जैसे सीसीटीवी कैमरा है, ठीक है, अगर कोई एम्प्लॉय चाहे कि सी-, थोड़ी देर के लिए 15 मिनट के लिए सीसीटीवी कैमरा बंद कर दे, वो चोरी करके चीजें ले जाए, बाद में सीसीटीवी कैमरा ऑन हो जाए, एम्प्लॉय करना चाहे कर सकता है? नहीं, उसके पास अथॉरिटी नहीं है, वो इम्प्लीमेंट वो ऑपरेट वो तो नहीं कर रहा, ऑपरेट तो मैनेजमेंट करे। लेकिन अगर कोई सीएफओ सीईओ ये करना चाहे, कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है। हाँ, ठीक है। आप अक्सर देखते हो कि बाज़ औक़ात कोई कहीं पे सरकारी दफ्तरों में खास तौर पे कोई वकूआ होता है, कहते हैं सीसीटीवी कैमरा, पता चलता है बस उसी वक्त खरा-, उसी दिन खराब हुआ था सीसीटीवी कैमरा और कंप्लेन की हुई है कि ठीक कर दें। तो ये बेसिकली इसे कहते हैं ओवरराइड ऑफ इंटरनल कंट्रोल। जब मैनेजमेंट अपने बनाए हुए कंट्रोल्स को बाईपास करे, इसे क्या कहते हैं? ओवरराइड ऑफ कंट्रोल या मैनेजमेंट ओवरराइड ऑफ कंट्रोल कहते हैं। ओवरराइड का मतलब बाईपास करना, रूल्स ब्रेक करना, रूल्स ब्रेक करना, ठीक है। इसका मतलब है, अच्छा स्टैंडर्ड ने हमें इसका सबक पता है क्या दिया है? कहते हैं इसका मतलब है किसी जगह पे अगर इंटरनल कंट्रोल्स आपने असेस किया ना, स्ट्रांग है, रिस्क कम कर लो, ठीक है, लेकिन इस नतीजे पे ना पहुंचना कि मैनेजमेंट ने अभी फ्रॉड नहीं किया क्योंकि कंट्रोल स्ट्रांग है तो कोई फ्रॉड नहीं हुआ होगा। नहीं, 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 नहीं। चा-, इंटरनल कंट्रोल स्ट्रांग होने के बावजूद भी चांसेस ऑफ फ्रॉड मौजूद हैं। किस वजह से? मैनेजमेंट अपने कंट्रोल्स को हो सकता है उसने ओवरराइड किया हो। क्या अगर मुझे कंट्रोल्स पता चला हर सेल इनवाइस, हर सेल इनवाइस जो होती है, जब तक गुड डिस्पैच कंट्रोल है, जब तक गुड डिस्पैच नोट अटैच नहीं होगी ना, सेल इनवाइस रिकॉर्ड नहीं होगी अकाउंट्स में। ये कंट्रोल है। मैंने सैंपल बेस पे 15-20 को देखा, इसी तरह था, हर सेल इनवाइस के साथ गुड डिस्पैच नोट था। तो क्या इसका ये मतलब कंट्रोल स्ट्रांग है, रिस्क मेरा कम हो जाएगा, क्या इसका ये मतलब है फ्रॉड? नहीं। कहता है नॉर्मली तो आप ये कह लें और अपने प्रोसीजर भी कम कर दें, लेकिन जब फ्रॉड रिस्क असेसमेंट की बात आएगी ना, तो आपने खास तौर पे ये एंड पे जरूर बड़ी बड़ी सेल इनवाइसेस को देखना है कि इनके साथ गुड डिस्पैच नोट है कि नहीं। हालांकि ड्यूरिंग द ईयर हम देख चुके हैं कंट्रोल स्ट्रांग है, ईयर एंड पे खास तौर पे क्यों देख रहे हैं? क्योंकि हो सकता है ईयर एंड पे सीएफओ ने खुद कह दिया हो कि भाई टारगेट पूरा नहीं हुआ, फेक सेल इनवाइस बनाई जाओ। तो इसीलिए नॉर्मली चाहे सिस्टम ठीक भी नजर आ रहा हो, हमारा रिस्क ऑफ फ्रॉड फिर भी मौजूद रहता है। और खास तौर पे उसने कुछ ये टेक्निक्स बताई हैं, ठीक है, ए, ए, फोर्जरी भी एक टेक्निक है, इसके अलावा कोल्यूजन भी टेक्निक है, और फिर ये मैनेजमेंट ओवरराइड ऑफ कंट्रोल भी एक टेक्निक है। क्लियर हो गया मैनेजमेंट ओवरराइड ऑफ कंट्रोल का मतलब क्या है? ठीक है, तो उसने एग्जाम में केस स्टडी में क्वेश्चन पूछा, उसने कहा आपकी ऑडिट टीम ने इंटरनल कंट्रोल असेस किया, इंटरनल कंट्रोल बेहतरीन था क्लाइंट का, इसीलिए टीम इस नतीजे पे पहुँची कि इस क्लाइंट पे कोई रिस्क ऑफ फ्रॉड नहीं है, इसमें कोई मैनेजमेंट ओवरराइड ऑफ कंट्रोल का रिस्क नहीं है। क्या ये कंक्लूजन ठीक है? शाबाश, इसका जवाब था ठीक नहीं है। Management override of control still मौजूद है, चाहे हमें इंटरनल कंट्रोल नॉर्मली स्ट्रॉन्ग क्यों ना नजर आ रहे हो। ठीक है, तो हम अपने रूटीन के प्रोसीजर को कम कर देंगे इंटरनल कंट्रोल स्ट्रॉन्ग होने की वजह से, लेकिन जब मैनेजमेंट की इंटेग्रिटी डाउटफुल होगी ना, तो वो इस वजह से हम इंटेग्रिटी का रिस्क कम नहीं करेंगे, कंट्रोल स्ट्रॉन्ग है। मैनेजमेंट की इंटेग्रिटी को वैल्यूएट करते हुए इंटरनल कंट्रोल को साइड में कर देंगे, क्योंकि वो तो मैनेजमेंट जब चाहे बाईपास कर सकते हैं। क्लियर? तो मैनेजमेंट ओवरराइड ऑफ कंट्रोल का मतलब क्या है? मैनेजमेंट अपने बनाए हुए कंट्रोल्स को खुद ओवरराइड करे, खुद बाईपास करे। ये रिस्क याद रखें, ये रिस्क हर ऑर्गेनाइजेशन में मौजूद होता है। ये रिस्क हर ऑर्गेनाइजेशन में मौजूद होता है कि मैनेजमेंट ने अपने कंट्रोल्स खुद बनाए और अपने जाती कुछ मकासिद के लिए वो जब चाहे उनको ब्रेक कर सकते हैं। क्लियर हो गया जी ये ओवरराइड ऑफ कंट्रोल? किन्होंने पूछा? तसल्ली जी।
सर अगर प्रोसीजर हमने कम कर दिए हैं और उस वक्त हमें कोई फ्रॉड मिला नहीं लेकिन बाद में पता चलता है कि फ्रॉड हुआ है।
अगर प्रोसीजर, अगर हम नारी रिस्क असेसमेंट की, रिस्क असेसमेंट से पता चला रिस्क कम है, हमने प्रोसीजर कम कर दिए, बाद में पता चला फ्रॉड है, तो कोई इशू नहीं, हमने रीजनेबल एश्योरेंस ऑब्टेन कर ली। देखें, जब तक आप आईएसएस के बताए हुए असूलों के मुताबिक काम करते रहेंगे और जहाँ पे जजमेंट है तो आप प्रोफेशनल जजमेंट अप्लाई करेंगे, बायस जजमेंट नहीं, प्रोफेशनल, तो फिर तब तक आपको स्टैंडर्ड सिक्योर करता रहेगा, प्रोटेक्शन देता रहेगा। इसके बाद जो मर्जी निकला है फ्रॉड, आपको दुनिया की कोई ताकत हाथ नहीं लगा सकती अगर आपने आईएसएस को फॉलो करते हुए सारा काम किया। लेकिन अगर आईएसए को फॉलो नहीं किया, किसी एक रिक्वायरमेंट को भी आपने छोड़ दिया और फिर फ्रॉड सामने आ गया, फिर नहीं आपको छोड़ते। हाँ जी,
प्रोफेशनल जजमेंट प्रोफेशनल जजमेंट आपने कहा
प्रोफेशनल जजमेंट, प्रोफेशनल जजमेंट से मुराद यही है कि सम टाइम ऐसा होता है कि हर चीज की गाइडेंस हमें स्टैंडर्ड में मौजूद नहीं होती, तो वहां पे हमने खुद अंदाजा लगाना होता है कि इस जगह पे हमें क्या कर... हाँ, अगर आपने बायस देखें, एक होता है, एक देखें, अब ना थोड़ा सा जरा आप ना कंसेप्ट्स की बारीकियों पे आ रहे हैं, तो मैं भी अकॉर्डिंगली आपके साथ साथ चल रहा हूं। एक है प्रोफेशनल जजमेंट बायस होना, इसकी कोई माफी नहीं है। एक है प्रोफेशनल जजमेंट आपने अप्लाई की और बाद में वो फॉल्टी साबित हुई, गलत साबित हुई, इसकी माफी है, इसकी माफी है। लेकिन जानबूझ के आपने अगर गलत जजमेंट अप्लाई की, बायस हो गए, इसकी माफी नहीं है। अब आपने ये नहीं पूछना कि प्रैक्टिस में कैसे पता चलेगा कि जजमेंट, प्रैक्टिस में पता चल जाता होता है, वो बहुत से हालातों वाकयात का जायजा लिया जाता है, पता चल जाता है।
सर अगर प्रोफेशनल जजमेंट लगाई और वो।
बाइस साबित होगी बाद में।
कौन
नहीं ऐसे नहीं। अच्छा, उन्होंने कहा सर हमने प्रोफेशनल जजमेंट अप्लाई की थी, बाद में बायस साबित होगी, ऐसे नहीं होता। देखिए स्टैंडर्ड ना, अभी हमारा जो सब्जेक्ट है ना, ये कोई दो चार साल पहले नहीं ओरिजिनेट हुआ, इसको डेढ़ दो सौ साल होने वाले हैं। इसमें जितनी भी कमी बेशी होती है ना, वो ऑलरेडी आइडेंटिफाई हो के जितनी भी कमियां थी वो एडजस्ट हो चुकी हैं। इस तरह के इश्यूज पहले आए थे, अब उन्होंने रूल्स बता दिए हुए हैं। आपने डॉक्यूमेंट्स की बेस पे साबित करना है कि आपने जजमेंट क्या अप्लाई की। आपने कहना जी प्रोविजन फॉर बैड डेट मैंने इस साल हाई एस्टिमेट की क्योंकि कोरोना वायरस था और इस वजह से लोगों के माली हालात खराब थे और रिकवरी मुश्किल थी, इसी वजह से मैंने हाई परसेंटेज, बाद में चाहे एक रुपए का भी बैड डेट ना हो, आपकी गलती नहीं, आपको कोई नहीं कहेगा कि ये मिस स्टेटमेंट है। आप कहेंगे सर देखें उस वक्त, और वो चूंकि रीजनेबल है, हर बंदे को समझ आ रही है, ऐसे होना चाहिए, तो आपको सपोर्ट किया जाएगा। ठीक है, और कोई क्वेश्चन?
सर ऑडिटर रिस्पॉन्सिबिलिटी के लास्ट पैराग्राफ
ऑडिटर रिस्पॉन्सिबिलिटी के लास्ट पैराग्राफ की last line, from the matters communicated with board. चलें सुन ले, सुन ले। कह रहे फ्रॉम द मैटर्स। अच्छा यहाँ पे ना आपको नहीं पता लेकिन मुझे पता है कि सारे कंसेप्ट जो पूछ रहे हैं ना वो आगे कहीं ना कहीं लिंक कर रहे हैं, इसलिए मैं तसल्ली से, हाँ तसल्ली से ना, अगला पूरा चैप्टर नहीं है चैप्टर का कुछ, हाँ बीस इक्कीस चैप्टर है, बीस इक्कीस, हाँ बस। देखें जब मैंने आपको ये कहा ना कि चैप्टर फोर तक जब आप पढ़ लेंगे तो तकरीबन पूरे ऑडिट का ओवरव्यू मिल गया, तो वो किसी वजह से कहा था, वो इसी वजह से कहा था कि सारे आगे जो कंसेप्ट हैं ना वो इन्हीं कंसेप्ट से निकलेंगे, वो इन्हीं कंसेप्ट के बच्चे हैं जो आगे हम पढ़ेंगे। तो इसीलिए मैं यहाँ पे भागम भाग नहीं कर रहा, ठीक है। ये नहीं कि आगे, एक तरीका ये भी होता है कि आगे पढ़ना है, आगे समझाऊंगा, वो जहन में गिरा बंध जाती है, वो दिमाग उधर ही रहता है फिर। लेकिन हमारी अप्रोच क्या होती है, आगे पढ़ना है, इधर भी समझेंगे, आगे चल के दोबारा डिटेल में समझेंगे ताकि बेस डेवलप हो जाए। तो इसीलिए हाँ नहीं, मैं इसलिए आपको हाँ, लेकिन इसका एक थोड़ा सा नुकसान भी होता है क्या, हमारी टाइम सा, लेकिन यहाँ पे जो एक घंटा हम एक्स्ट्रा लगाते हैं ना, बाकी ये भी सुन लें, वो हमारे हाफ सेशन के बाद दो घंटे बचाएगा, दो घंटे बचाएगा, हाँ। अच्छा अब इसमें लेकिन मेरा भी फायदा है, मैं बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि एग्जाम्पल ना पहले मैं यूं किया, कोई एग्जाम्पल है ना, अब ये वैसे हट के बात बता रहा हूँ, ये मैंने कह दिया कि चलें जी ये बाद में पढ़ेंगे, ये टॉपिक बाद में पढ़ेंगे।
तो आप तो बात मान लेते हैं ना, जो व्हाट्सएप ग्रुप में स्टूडेंट्स होते हैं ना ऑनलाइन वाले, वो उसी एग्जाम्पल को, उसी क्वेश्चन को बार बार पूछते हैं। तो मेरे साथ ऐसे भी हुआ कि एक एक कंसेप्ट मुझे कोई बीस दफा एक्सप्लेन करना पड़ गया। उसके बाद मैंने फैसला कर लिया, चाहे छोटी से छोटी चीज क्यों ना हो, वो एक्सप्लेन लाजमी करके जाने। यहाँ पे मैं अपने दो मिनट बचाने के लिए उसको स्किप कर जाता हूँ ना, तो फिर ऑनलाइन में जाके मुझे वो आधा घंटा एक्सप्लेन करना पड़ता है पंद्रह स्टूडेंट्स को। ठीक है, हाँ, नहीं नहीं, म्यूचुअल बेनिफिट है, म्यूचुअल बेनिफिट है इसमें। देखिए आपका भी तो फायदा है, एक एक चीज मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ साथ साथ। ठीक है, बहरहाल चले आगे चलते। भाई ने कहा जी एक तो हाँ जी, ऑडिटर रिस्पॉन्सिबिलिटी का last, from the matters communicated with board of directors, वो मैटर्स जो, अच्छा मुझे बताइए, हम डायरेक्टर्स को कोई मैटर कम्युनिकेट करते हैं? कौन कौन से? डायरेक्टर रिपोर्ट लगा इसको, गोली मार इसको,
एरर्स के बारे में सर।
और हम डायरेक्टर रिपोर्ट डायरेक्टर को बना के देंगे यार, खुदा का।
सर इंटरनल कंट्रोल के बारे में बताते हैं।
हाँ हम, हाँ, हाँ, हाँ। ये इंटरनल ऑडिटर बनना चाह रहा है। हम बताते हैं कोई भी सिग्निफिकेंट, देखें दो हरफी बात करो ना, दो हरफी, कोई भी सिग्निफिकेंट मैटर जो ड्यूरिंग ऑडिट आएगा ना, हमने वो डायरेक्टर को कम्युनिकेट करना है। ठीक है, अब वो सिग्निफिकेंट मैटर कुछ भी, वो कोई डेफिशिएंसी इन इंटरनल कंट्रोल भी हो सकती है, वो कोई मॉडिफिकेशन इन ओपिनियन भी हो सकता है, वो ऑडिटर की इंडिपेंडेंस से रिलेटेड कोई इशू भी हो सकता है, इवन कोई non compliance with laws and regulation भी हो सकती है, इवन मजीद भी कोई सिग्निफिकेंट इशू हो सकता है। अब वो क्या कह रहा है? कह रहा है from the matters communicated with board of, हमने वो सिग्निफिकेंट मैटर जो डायरेक्टर्स को कम्युनिकेट किए हुए हैं उनमें से we determine those matters that were of most significance in the audit of financial statement of current period. तो हमने उनमें से मोस्ट सिग्निफिकेंट को सेलेक्ट किया, क्योंकि आपको याद है मैंने की ऑडिट मैटर को एक्सप्लेन करते हुए वर्ड यूज किया था मोस्ट सिग्निफिकेंट का। तो देखें सिग्निफिकेंट मैटर्स कम्युनिकेट करने हैं डायरेक्टर्स को, तो जो मोस्ट सिग्निफिकेंट होगा वो सिग्निफिकेंट में से ही निकलेगा ना। ऐसा तो नहीं हो सकता कि कोई मैटर सिग्निफिकेंट नहीं है लेकिन मोस्ट सिग्निफिकेंट है, लॉजिकली नहीं है। तो इसीलिए वो कह रहा है कि जो सिग्निफिकेंट मैटर्स हमने डायरेक्टर को कम्युनिकेट किए थे उसमें से फैसला किया मोस्ट सिग्निफिकेंट कौन से हैं। फिर क्या किया हमने, एंड देयरफॉर की ऑडिट मैटर, वो हमारे की ऑडिट मैटर होंगे। कोई आपसे पूछे की ऑडिट मैटर को डिफाइन करे, हम कहेंगे हाँ, जो मैटर जो डायरेक्टर्स को कम्युनिकेट करते हैं उनमें से जो मोस्ट सिग्निफिकेंट मैटर होते हैं वो की ऑडिट मैटर। ये एक तरह से उसने की ऑडिट मैटर की डेफिनेशन बताई है हमें।
इस पे लिटिगेशन।
फिर कह रहे हैं we describe these matters in our auditors report, in matters को हम ऑडिटर रिपोर्ट में डिस्क्राइब करते हैं। अनलेस लॉ और रेगुलेशन प्रिक्लूड्स का मतलब है मना करते हो, एक्सक्लूड करते हो। Public disclosure about the matter, Or in extremely rare circumstances we determine that a matter should not be communicated in our report because the adverse consequences of doing so would reasonably be expected to outweigh the public interest benefit of such communication. क्या कह रहा है? पहले उसने बताया, तीन चीजें बताई हैं उसने इस पैराग्राफ। पहली चीज की ऑडिट मैटर क्या होते हैं, दूसरी चीज उसने कहा की ऑडिट मैटर हम अपनी रिपोर्ट में बताते हैं, तीसरी चीज उसने एक्सेप्शन बताई है असल में कि वो कौन से केसेस हैं जिसमें की ऑडिट मैटर नहीं बताया जाता, की ऑडिट मैटर नहीं बताया जाता। अच्छा, इसमें एक बहुत ही टेक्निकल कंसेप्ट है, वो आपको बता रहा हूं। एक की ऑडिट मैटर सेक्शन के अंदर कितने की ऑडिट मैटर होते हैं? दो, ती, तीन, समझ तीन है, तीन है ऑन एवरेज। दो कंसेप्ट है, दोनों में फर्क है। जिसने ये फर्क समझ लिया ना, समझ ले उसकी एनालिटिकल स्किल शार्प है। एक है कब की ऑडिट मैटर इंक्लूड नहीं किया जाएगा, दूसरा कंसेप्ट है कब की ऑडिट मैटर सेक्शन इंक्लूड नहीं किया जाएगा। नहीं ना समझ आई? आ गई? क्या मतलब की ऑडिट मैटर इंक्लूड नहीं किया जाएगा, इसका मतलब क्या है कि कोई एक नहीं, बाकी दो किए जाएंगे, और की ऑडिट मैटर सेक्शन को पूरा सेक्शन ही उड़ जाएगा। दोनों कंसेप्ट डिफरेंट है। अच्छा, अगर फर्क समझ आ गया तो बताइए, बताइए इस पैराग्राफ में जो बात कर रहा है कि हमने की ऑडिट मैटर नहीं या जो भी है सेक्शन नहीं, नहीं ये की ऑडिट मैटर की बात कर रहा है कि नहीं दिया जाएगा, या की ऑडिट मैटर सेक्शन की बात कर रहा है? शाबाश, की ऑडिट मैटर, की ऑडिट मैटर, की ऑडिट मैटर की बात कर। आपने भी बोला था, वो हाथ उन्होंने उठाया था। हाँ हाँ जी भाई, आप ऐसा करें, आप हर रोज दो तीन नोट ले जाए, आप इधर आके बैठ जाया करें, आपके लिए भी आसानी हो, मेरे लिए भी आसानी हो। चले, तो की ऑडिट मैटर और की ऑडिट मैटर सेक्शन में फर्क समझ आए। यहाँ पे कह रहा है की ऑडिट मैटर नहीं इंक्लूड किया जाएगा। हमारा ऑडिट में कंसेप्ट होता है, उसे कहते हैं कॉन्फिडेंशियलिटी। वैसे ये सिर्फ ऑडिट में नहीं, हम, हम कोड ऑफ एथिक्स पढ़ेंगे, कोड ऑफ एथिक्स पढ़ेंगे। याद रखें, कोड ऑफ एथिक्स में जो रूल उसने लिखे हैं ना, है चार्टर्ड अकाउंटेंट के लिए, लेकिन उसको जितना पढ़े ना उसको दाद देने को दिल करता है, वो एक आम बंदे की जिंदगी पे भी अप्लाई होते हैं। जैसे एक प्रिंसिपल है कॉन्फिडेंशियलिटी का, वो क्या कहता है, आप जब ऑडिट कर रहे होंगे ना, आप जब ऑडिट, तो क्लाइंट से आप कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन पूछेंगे। आप मेरे से पूछे मेरी सैलरी क्या है, पूछे नहीं, हाँ नहीं पता है, नहीं बताता क्या कर लोगे, नहीं बताता। लेकिन अगर आप राइज के ऑडिटर बन के आएंगे और फिर मेरे से सैलरी पूछे, मेरे पे बताना लाजिम है। क्यों?
तो उस क्यों? क्योंकि देखिए उसके बगैर ऑडिट नहीं हो सकता ना। लेकिन स्टैंडर्ड क्या कहता है? कहता है जहां पे ये ऑडिटर का राइट है ना कि मैनेजमेंट उसे हर इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करे for the purpose of audit, वहीं पे ऑडिटर की भी लाइबिलिटी है, ऑब्लिगेशन है कि वो इस इंफॉर्मेशन को कॉन्फिडेंशियल रखे, किसी दूसरी जगह पे डिस्क्लोज या यूज ना करे। हाँ बिल्कुल, और ये हमें अपनी डेली लाइफ में भी इसी तरह करना चाहिए। एक दूसरे का जो राज है उसका हमें बिल्कुल, हम एक दूसरे की पर्दापोशी करेंगे इंशाल्लाह क़यामत वाले दिन हमारी पर्दापोशी होगी। तो यह है कॉन्फिडेंशियलिटी का प्रिंसिपल। अब मुझे बताइए, अगर कोई मैटर ऐसा हो जो कॉन्फिडेंशियलिटी रिक्वायर करता है, क्या उसे रिपोर्ट में लिख दें क्या? यही बात कर रहा है पहले कि in, in our unless law regulation, के जब लॉ या रेगुलेशन कह दे कि एक मैटर को कॉन्फिडेंशियल रखना है, उसको कॉन्फिडेंशियल रखेंगे। या समटाइम हमें लगे इसको डिस्क्लोज करने का फायदा कम और नुकसान ज्यादा है, बाज़ औक़ात ऐसा होता है फायदा कम और नुकसान ज्यादा है, तो हम, हम उसको डिस्क्लोज नहीं करेंगे। इसकी एग्जाम्पल आगे कभी चल के पढ़ेंगे कि कब ऐसा हो सकता है कि फायदा कम और नुकसान ज्यादा हो, लेकिन ऐसा हो सकता है समटाइम। क्लियर हो गया जी ये? तो उसने इसमें हमें तीन चीजें बताई, एक की ऑडिट मैटर की डेफिनेशन, फिर उसने बताया कि हम ऑडिट रिपोर्ट में की ऑडिट मैटर लिखना हमारी जिम्मेदारी है, और तीसरी चीज के कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन। ओके, दो, दो एग्जांपल उसने बताई कब की ऑडिट मैटर को इंक्लूड नहीं किया जाएगा। ठीक है जी। पब्लिक नहीं नहीं, इसमें पब्लिक इंटरेस्ट से मुराद शेयर होल्डर इंटरेस्ट, क्योंकि सबसे बड़ी जनरल पब्लिक या यूजर वही होते हैं हमारे। हाँ, और वो तकरीबन एक ही होता है, जाहिर है कंपनी डूबे शेयर होल्डर्स का इंटरेस्ट और कंपनी का इंटरेस्ट मिलता जुलता है। हाँ जी, लेकिन याद रखिए इसके ऊपर भी स्टैंडर्ड ने गाइडेंस दिया, इसका ये मतलब नहीं है कि हर इंफॉर्मेशन को मैनेजमेंट ये कह दे कि सर इसको ना इंक्लूड कीजिए, इस, इसे हाँ फायदा कम और नुकसान ज्यादा है। वो हमारी जजमेंट, शाबाश, जो कि इंडिपेंडेंट होनी चाहिए। और कोई क्वेश्चन? जी
सर की ऑडिट मैटर्स में यहाँ पर सिर्फ एक मैटर की एक्सटेंशन दी गई है, लेकिन सीरियल नंबर
हाँ, की ऑडिट मैटर, उन्होंने कहा सर ये लग रहा है आपने रिपोर्ट हमें पूरी नहीं दी, वो बिल्कुल लग रहा है। अच्छा, इन्होंने कहा कि जी वो सर आपने की ऑडिट मैटर जो बताए हैं ना, उसमें आगे उसने नंबरिंग दी हुई है टू, तो इसका मतलब है कोई वन वाला की ऑडिट मैटर भी होगा, वो नहीं दिया। हाँ, और एक आसान तरीका भी था, क्या थर्टी सेवन उड़ा हुआ है नीचे numbering, pre numbering, pre numbering का यही फायदा होता है ना, कंप्लीटनेस इंश्योर होती है, बताया था कि नहीं?
हाँ प्री नंबरिंग तो देखें प्री नंबरिंग आपको पता चल गया। बिल्कुल, उसमें क्या था? उसमें की ऑडिट मैटर्स थे। कौन से की ऑडिट मैटर जो हमारे सिलेबस से रेलिवेंट नहीं है। वो अगर मैं देता ना ये रिपोर्ट मजीद एक सफ़ा ऐड हो जाता, जो आपके लिए पढ़ना मजीद मुश्किल हो जाता। ये पता नहीं आपने कितनी दिक्कतों से पढ़ा होगा। एक सफ़ा और ऐड हो जाता, ज़्यादा मुश्किल। तो इसलिए मैंने वो अहम नहीं था अभी। इसलिए मैंने कहा चले स्टूडेंट की जितनी ज़िंदगी आसान हो सकते हैं उतनी कर दें, उसको निकाल दिया। ये इंक्लूड किया, ठीक है?
सर एक
क्योंकि सिर्फ़ एक आपको बताना फॉर्मेट देना था कि की ऑर्डर मैटर इस तरीके से प्रेजेंट होता है, कल कला को आपने जब इसको लिखना हो तो ये फॉर्मेट फॉलो करना है। और कोई क्वेश्चन जी।
मटीरियल अनसर्टेनिटी उसने इसमें नहीं डिस्कस किया पैराग्राफ और दूसरा गोइंग कंसर्न का भी नहीं बताया।
अच्छा पहला क्वेश्चन इनका। अच्छा मेरा ख्याल है अब आज रिपोर्ट ही डिस्कस और एडवांस कंसेप्ट डिस्कस होंगे, ये शायद ना हो सके, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दो चीजें आपके साथ मैंने कमिट की हैं, बल्कि तीन चीजें। जितना बर्डन पहले दिन उतना ही बर्डन आखिरी दिन, बल्कि आखिरी दिन उससे कम, शाबाश। तीसरी चीज, जो आखिरी महीना है फरवरी का, फरवरी के महीने में कोई लेक्चर नहीं जाएगा इकतीस जनवरी तक। बड़ी कोई कोई बड़ी एक्स्ट्रा रेयर केस हुआ ना तो शायद फरवरी के दो तीन दिन, वरना नहीं होगा, वरना उधर भी नहीं जाऊंगा मैं, ठीक है। और तीसरा, रीजनेबल प्रैक्टिस केस स्टडीज की, ठीक है। और अगर कोई स्टूडेंट ज्यादा करना चाहता हुआ तो ज्यादा प्रैक्टिस भी, ठीक है। लेकिन क्लास में जाहिर है डिस्कशन हर केस स्टडी की नहीं हो सकेगी। क्लास में जो हमारी, जो मैंने सिलेक्ट की हुई है case studies, core case studies, उनकी डिस्कशन होगी जो आई कैप वाली है क्या, या कुछ एक सी फैप वाले। जो एडिशनल वो आपकी डिस्क्रिप्शन है, करना चाहें करें, नहीं करना चाहें ना करें, उनकी प्रैक्टिस जो कि अभी तक हमने नहीं की। अभी तक वो कोई केस स्टडी नहीं, इक्का दुक्का केस स्टडी आपको टेस्ट में ऐसे करवा दी, वो सिर्फ आपको बताने के लिए केस स्टडी कैसे, असल केस स्टडी तो इस चैप्टर की है, इस चैप्टर की। अच्छा, तो क्या कह रहा था मैं, ये भाई का क्वेश्चन क्या था? हाँ, हम नहीं, मैं ये कह रहा था कि ये इधर शायद ना आज डिस्कस हो सके, तो परेशान नहीं होना आपने कि हम शायद एक दिन आगे एक्स्ट्रा चला गया, नहीं नहीं। जिस तरह स्टैंडर्ड कहता है ना कि एलिमेंट सारे होने चाहिए, तरतीब आगे पीछे हो सकती है, उसी तरह सिलेबस की हर चीज हम पढ़ेंगे और दो दो तीन तीन दफा पढ़ेंगे, क्योंकि एक दफा ज़हन में नहीं बैठती, लेकिन तरतीब आगे पीछे हो सकती है। अच्छा, फिर इन्होंने कहा, एक बड़ा इशू छेड़ दिया, इन्होंने रेस कर दिया। उनका सर इसमें मटी बताएगा इसमें sir material uncertainty related to going concern का पैराग्राफ पड़ा था, वो इसमें कहीं पे नहीं है। क्यों? एक मिनट ठहरे, क्यों? एक मिनट ठहरे, एक मिनट ठहरे, जी जी वही वो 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 उस वक्त उस वक्त आएगा जब गोइंग कंसर्न का इशू होगा।
सर आपने कहा था उसमें भी वो लिखते हैं वो कि
वो रिक्वायर्ड नहीं था, वो था व्हेन रेलिवेंट। जब गोइंग कंसर्न का इशू आएगा तो शाबाश वो पैराग्राफ आएगा ना। गोइंग कंसर्न का इशू नहीं है तो कोई पैरा, तो इस क्लाइंट पे गोइंग कंसर्न का कोई इशू नहीं है। अच्छा, इसमें तो एमसीसो मैटर भी नहीं है तो वही इशू नहीं होगा। इसमें तो अदर मैटर का पैरा भी नहीं है, वो भी नहीं होगा।
आपने कहा था वो बता देते
हाँ, वो भी नहीं होगा। अच्छा, एक चीज में रखिएगा, तीन अल्फाज पूछ बता रहा, जो इन तीनों में फर्क बताएगा उसे इनाम मिलेगा। तीनों में फर्क,
पूरा दिन सर्दी चाहिए।
तीन हाथ उठाना है। Other information, other matter, other reporting responsibilities, इन तीनों में जो फर्क बताएगा।
सर अदर इंफॉर्मेशन में इंफॉर्मेशन वो होती है जो फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन से रिलेटेड नहीं करती।
अदर इंफॉर्मेशन में वो इंफॉर्मेशन होगी जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट से नहीं रिलेट करती, जैसे डायरेक्टर्स रिपोर्ट वगैरह।
और अदर रिपोर्ट में अदर मैटर में वो इंफॉर्मेशन आएगी जो रिपोर्ट ऑडिट रिपोर्ट के मुतल्लिक हो।
अदर मैटर, अदर मैटर में वो इंफॉर्मेशन आएगी जो ऑडिटर से रिलेट कर रही है और ऑडिटर यूजर्स को बताना चाहता है। अदर इंफॉर्मेशन और अदर मैटर में फर्क समझ आ गया। तीसरा, अदर रिपोर्टिंग रिस्पॉन्सिबिलिटीज।
अदर रिपोर्टिंग ये जो रेगुलेटर आया वो।
शाबाश, ये जो रेगुलेटर्स रिक्वायर करते हैं कि आपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के साथ मजीद कुछ मैटर्स के ऊपर भी ओपिनियन देना है, ठीक है, वो है हमारा अदर। हाँ जी बिल्कुल। अब अदर रिपोर्टिंग रिस्पॉन्सिबिलिटीज में पाकिस्तान में रेगुलेटर्स ने क्या कहा हुआ है, किस किस चीज के ऊपर ओपिनियन देना है। चार हैं, चारों बताएंगे तो सौ रुपए इनाम। नहीं, वन बाय वन देखें, दूसरे स्टूडेंट्स को भी जरा मौका दे दें।
सर, फाइनेंशियल बुक्स जो बुक्स ऑफ अकाउंट्स है वो प्रॉपर कंपनीज एक्ट के मुताबिक बनी है।
Proper books of accounts companies act के मुताबिक बनी है कि नहीं? अच्छा, एक केस स्टडी में उसने कह दिया proper books of accounts have been kept, इसमें से गलती ढूंढो तो एज रिक्वायर्ड बाय कंपनीज एक्ट नहीं लिखा था। हाँ, ये गलती थी, शाबाश।
ज़कात डिडक्टेड एट सोर्स, ज़कात सर ऑर्डिनेंस 1980 के मुताबिक
ज़कात डिडक्टेड एट सोर्स अंडर ज़कात एंड ऑर्डिनेंस, ठीक है, 1980।
1980। और जो इन्वेस्टमेंट और गारंटीज वगैरह क्या वो कंपनी से परटेन करती है, रिलेट करती है?
इन्वेस्टमेंट और एक्सपेंडिचर वगैरह for the purpose of companies business है,
और एक्सपेंडिचर्स वगैरह और गोइंग कंसर्न इश्यूज को देखना कि वो।
गोइंग कंसर्न इश्यूज को देखना है। ये लीजिए मेरे पास 50। गोइंग कंसर्न नहीं, कौन सी चीज थी? हाँ, drawn up financial drawn up in conformity with Companies Act, वो वाला पॉइंट था। चलें बहरहाल, अच्छा ये भाई एक तीनों में फर्क समझ आ गया। और कोई क्वेश्चन? अच्छा इनका क्वेश्चन, हाँ हाँ बिल्कुल सुन लें। उन्होंने कहा सर चलें इसमें आपने कहा गोइंग कंसर्न हमने मान लिया, लेकिन गोइंग कंसर्न अनसर्टेनिटी की एक रीजन होती है ना। अब ये गौर से सुनेगा, कंसेप्ट, कंसेप्ट बारीक कंसेप्ट है।
गोइंग कंसर्न अनसर्टेनिटी की जो रीजन होती है ना, उनमें से एक ये भी होती है कि हम कोई बड़ा केस हार जाएं, बड़ा केस हार जाए, वो भी तो हाँ लिटिगेशन। सर यहाँ पे लिटिगेशन है, की ऑडिट मैटर में टू है, तो ये लिटिगेशन आपने की ऑडिट मैटर में क्यों इंक्लूड किया है?
सर ये इतना बड़ा है ही नहीं।
शाबाश, ये इतना बड़ा है ही नहीं इशू कि इसका गोइंग कंसर्न लाया जाए। ठीक है, ये इतना बड़ा, याद रखें, याद रखें। अच्छा इतना बड़ा नहीं है, की ऑडिट मैटर में क्यों आ रहा है? सुन लें फिर। हमारे ऑडिट में, हमारे ऑडिट में अभी नहीं एक्सप्लेन कर रहा, इंफॉर्मेशन को ना किसी भी चीज की सिग्निफिकेंस को वैल्यूएट करने के चार लेवल हैं, चार लेवल हैं। एक होता है सबसे छोटा मसला, सबसे छोटा मसला, उसे कहते हैं क्लियरली ट्रिवियल, उसको तो इग्नोर ही कर देते हैं। एक होता है उससे बड़ा, उसे कहते हैं इमटीरियल, उसको इग्नोर नहीं करते, लेकिन हाँ उसको संभाल के रखते हैं। इमटीरियल की बेस पे ओपिनियन मॉडिफाई नहीं होता, लेकिन स्टिल उसको संभाल के रखते हैं। कोई हाँ हाँ क्योंकि क्योंकि एग्रीगेट, भाई अभी मैंने ऑफर की नहीं थी, क्योंकि इमटीरियल एग्रीगेट होके मटेरियल हो सकता है। ये हो गया इमटीरियल। सबसे छोटा कौन सा? क्लियरली ट्रिवियल। उससे बड़ा मसला इमटीरियल, उससे बड़ा जो कि फाइव परसेंट ऑफ प्रॉफिट से ज्यादा है। यूं समझ ले क्लियरली ट्रिवियल होगा दो चार सौ का, ठीक है, और इमटीरियल होगा जो फाइव परसेंट ऑफ प्रॉफिट से कम है। हाँ, दो चार सौ वाला नहीं, सैकड़ों में नहीं, लेकिन फाइव परसेंट, हाँ two percent, three percent, four percent off है। मटीरियल वो है फाइव परसेंट से ज्यादा है लेकिन फिफ्टी परसेंट से कम। और एक होता है परवेसिव, फिफ्टी परसेंट से भी ज्यादा, ये सबसे बड़ा होता है हमारा इंपैक्ट। तो जो इश्यूज होते हैं ना हमारे सामने इश्यूज, आप ये नहीं कह सकते सर लीगल केस हमेशा परवेसिव होगा, ये नहीं कह sir change in accounting policy हमेशा मटेरियल होगा, ये नहीं कह सकते सर फिक्स एसेट्स हमेशा इमटीरियल होगा या मटेरियल नहीं। ये रिलेटिव सिग्निफिकेंस पे डिपेंड करता है। हो सकता है एक चीज किसी क्लाइंट पे इमटीरियल हो, दूसरे क्लाइंट पे मटेरियल हो जाए, तीसरे क्लाइंट पे परवेसिव हो जाए, ऐसा पॉसिबल। भाई ये बात समझ आ रही है? अब सुनिएगा, जो लीगल केस है ना, इसके भी तीन लेवल हैं। एक है रूटीन नेचर के लीगल केसेस जो कंपनीज के खिलाफ चलते रहते हैं, जैसे कंपनी की प्रोडक्ट सही नहीं और वारंटी क्लेम नहीं कर रहे, उसने कंज्यूमर कोर्ट में केस फाइल कर दिया। कुछ कंपनीज के नेचर जी हाँ डेटर्स वगैरह ने कर दिया कि जी आपने प्रोडक्ट हमें सही सप्लाई नहीं की। रूटीन नेचर के केस, जो रूटीन नेचर के केस होते हैं ना, ये आते हैं की ऑडिट मैटर में। फिर कुछ केस होते हैं एक्सेप्शनल नेचर के, एक्सेप्शनल नेचर के, जो कि कभी कभार होते हैं। जैसे सीएफओ को रिमूव कर दिया, उसने कंपनी के खिलाफ केस फाइल कर दिया। जैसे हमने 300 मिलियन का कोई इंटेंजिबल पेटेंट्स एक्वायर किए और किसी कंपेटिटर ने कहा हमारे चोरी कर लिए आप लोगों ने। अब ये ये जो इस तरह के केसेस है ये रूटीन नेचर के नहीं है, एक्सेप्शनल है। जो एक्सेप्शनल लिटिगेशन होती है ना, ये मटेरियल तो होती है, बड़ी हैवी अमाउंट होती है, लेकिन स्टिल अगर कंपनी के खिलाफ फैसला हो जाए ना तो कंपनी बंद नहीं होती, कंपनी बंद नहीं होती, कंपनी चलती रहती। इसको फिर हम की ऑडिट मैटर में नहीं लिखते क्योंकि एक्सेप्शनल है, किसमें एम्फेसिस ऑफ मैटर में लिखते हैं। लेकिन अगर केस इतना बड़ा हो कि अगर कंपनी के खिलाफ डिसीजन हो गया तो कंपनी बंद हो जाएगी, उसके पास पेनल्टी पे करने के पैसे भी नहीं होंगे, फिर इसे एम्फेसिस ऑफ मैटर में नहीं बल्कि material uncertainty related to going concern में डालें। ये बात समझ आ गई? तो लीगल केस, क्वेश्चन मेरा ये है, लीगल केस की ऑडिट मैटर में आएगा, एम्फेसिस मैटर में आएगा, या के material uncertainty related to going? शाबाश, डिपेंड करता है। अब ये तो हो गया, एग्जाम में कैसे पता चलेगा ये सुन लें। एग्जाम, एग्जाम में नॉर्मली वो ये नहीं कहता कि रूटीन नेचर का केस है। एग्जाम में अगर तो वो कहते ना लीगल केस ही चल रहे हैं, कोई उसके आगे उसकी बताए ना, डिटेल ना बताए, तो इसका मतलब है कि ऑर्डर मैटर है। लेकिन नॉर्मली ऐसा नहीं करता। जब एग्जाम में लीगल केस बताए और उसके साथ उसकी नेचर बताए, कस्टमर ने फाइल किया, चाहे कस्टमर की तरफ से ही हो, बाज़ औक़ात कस्टमर की तरफ से भी बड़े क्लेम होते हैं। अगर उसने एग्जाम में लीगल केस के साथ उसकी नेचर को एक्सप्लेन किया हुआ है, नेचर कुछ भी हो, सीएफओ की तरफ से हो, सप्लायर की तरफ से, कस्टमर की तरफ से, गवर्नमेंट की, किसी की तरफ से, तो आपने एम्फेसिस ऑफ मैटर रखना। और अगर केस बताए, साथ में नेचर भी बताए और आगे ये लाइन लिख दे कि अगर एडवर्स डिसीजन आया, company may not able to continue its operations, जब ये अल्फाज लिख देना कंपनी में नॉट बी एबल, तो फिर इसका मतलब क्या है? Material uncertainty related to going concern का पैरा आएगा। क्लियर? अच्छा, हिस्ट्री में एक छोटी सी एग्जांपल आपको दे दूं। ये आप वो जो, अ, सिगरेट होता है ना, उसके ऊपर लिखा तंबाकू नोशी सेहत के लिए नुकसानदेह। एक जगह पे मैं केस पढ़ रहा था, जब ये इंडस्ट्री स्टार्ट हुई ना, उस वक्त डब्बी पे ये नहीं लिखा होता था। एक बंदे ने सिगरेट इस्तेमाल किया, उसे लंग कैंसर हो गया, उसने फाइल कर दिया कि इनकी प्रोडक्ट नुकसानदेह है और इन्होंने मुझे नहीं बताया, तो मुझे पेनल्टी इनसे लेके दीजिए, और वो केस जीत गया। उस केस को अमाउंट, दो डब्बे, हाँ। उसकी डैमेजेस जब कंपनी ने पे किए उसके बाद कंपनी रिकवर नहीं कर सकी, बंद हो गई। अगर आप इस कंपनी के ऑडिटर हो, एक मिनट हरी, अगर आप इस कंपनी के ऑडिटर हो, ईयर एंड पे केस चल रहा है कोर्ट में, आपको सिग्निफिकेंस का अंदाजा हो गया कि पेनल्टी हैवी है, की ऑडिट मैटर, एमसीस ऑफ मैटर या गोइंग कंसर्न अनसर्टेन। क्यों? क्योंकि हमें इंफॉर्मेशन मिल गई कि कंपनी बंद हो सकती है। अगर ये इंफॉर्मेशन ना ना होती फिर एमसीस ऑफ मैटर में जाता, फिर एमसीस ऑफ मैटर में जा।
सर अगर वो केस चल रहा है नहीं होता ना कि
नहीं, केस चल रहा है तो अंदाजा होता है अमाउंट से, अमाउंट लॉयर बता देता है कि लाइकली आउटकम क्या है, ठीक है, लॉयर हमें बता देता है। अच्छा अब सुने, ये, ईयर एंड पे सिचुएशन ये है कि लॉयर ने कहा कंपनी केस जीत जाएगी, लेकिन अगर हार गई ना तो पेनल्टी इतनी है कि आप पे नहीं कर सकेगी।
Material uncertainty
कंपनी ने क्या किया, इसको डिस्क्लोज किया है, प्रोविजन रिकॉर्ड नहीं की, इसको डिस्क्लोज किया है। क्या ये मिसस्टेटमेंट है? मिसस्टेटमेंट नहीं है। आपने अल्फाज गौर से नहीं सुने। कम, हाँ, लॉयर ने कहा केस जीत जाएँगे, ज्यादा चांस नहीं है केस जीत जाएँगे, लेकिन अगर हार गए तो कंपनी पे नहीं कर पाएगी, ज्यादा चांस है केस जीत जाएँगे। इसका मतलब क्या है? आउटफ्लो प्रोबेबल के not probable? Outflow not probable है, इस पे प्रोविजन नहीं आती, डिस्क्लोजर आता है। अब सुने, ये बात समझ आ गई? कंपनी देगी डिस्क्लोजर, हम देखेंगे डिस्क्लोजर ठीक है तो अनमोडिफाइड ओपिनियन, और साथ में पैरा कौन सा,
नहीं टर्की
एमसीस ऑफ मैटर के अनसर्टेनिटी रिलेटेड कोई मटेरियल अनसर्टेनिटी रिलेटेड गोइंग कंसर्न, क्योंकि वकील ने कह दिया था क्वेश्चन में कि पे नहीं कर पाएँगे। अच्छा अब मुझे बताइए, अब मुझे बताइए, अगर ईयर एंड के बाद पता चले कंपनी केस हार गई है, ये एडजस्टिंग इवेंट है कि non adjusting?
Non adjusting
adjusting event है।
फायर वाला था ना नॉन फायर वाला था वो फायर आग लग
हाँ, और फायर वाला नहीं है ये एग्जाम्पल मैंने आपको एडजस्टिंग और नॉन एडजस्टिंग की नहीं बताई हुई। अभी आप बताएँगे एडजस्टिंग और नॉन एडजस्टिंग की एग्जाम्पल। क्लास में कोई स्टूडेंट जो एडजस्टिंग इवेंट्स की एग्जाम्पल बताए। एनआरवी ऑफ इन्वेंट्री, इन्वेंट्री का ईयर एंड के बाद कॉस्ट से कम पे सेल होना, bankruptcy of debtor, decision of legal cases, ये किस कहां से पढ़े आप, किसने सिखाया है?
सर ये आपने लिखवाया हुआ है, आपने लिखवाया है।
हाँ, अब मैं ये कह रहा है मैंने नहीं बताए हुए, ये ले-, वो कह रहा है लिखे भी हुए हैं।
लेक्चर गौर से सुने तो फिर है ना, लिखे हुए थे तो उसमें डिसीजन, लीगल केस का डिसीजन एडजस्टिंग इवेंट है। इसका मतलब है अब हमने सिर्फ डिस्क्लोज नहीं करना, अमाउंट्स को रिकॉर्ड करना है। तो सारी डिस्कशन का मतलब समझ आ गया। इसमें एक तो मैंने आपको सिग्निफिकेंस बता दी कि चीजों की सिग्निफिकेंस के लिहाज से हम डिसीजन करते हैं, चीजों की सिग्निफिकेंस के लिहाज से डिसीजन करते हैं। और फिर मैंने बहाने से यह कंसेप्ट भी रिवाइज किया कि कब लीगल केस को डिस्क्लोज करना है और कब उसकी एडजस्टमेंट करनी है जिसमें आप फेल हो गए। अच्छा, बहरहाल ये समझ आ गया ना कि एक ही लीगल केस हो सकता है कभी की ऑडिट मैटर में हो, हो सकता है वो लीगल केस एमसीयू मैटर में भी आ सकता है। मेरा क्वेश्चन की इंफॉर्मेशन आपको खुद बताएगी मैंने किधर आना। इस रिपोर्ट में एमसीज में क्यों नहीं आया? क्योंकि ये उस ऑडिटर की जजमेंट के मुताबिक रूटीन नेचर का केस होगा, रूटीन नेचर का केस होगा। ठीक
कि आउटफ्लो not probable and measurable है, इस वजह से हम उसको डिस्क्लोज कर रहे हैं।
जी बिल्कुल, अगर आउटफ्लो नॉट प्रोबेबल इसको डिस्क्लोज,
ये तो बताइए कि केस कंपनी ने किया है या किसी और ने कंपनी पे किया, फिर तो सर
हाँ ये तो बताया ही नहीं केस कंपनी ने किया है दूसरे लोगों के खिलाफ कि दूसरे लोगों ने कंपनी के खिलाफ किया है। मुझे ये बताइए आपको क्या बताया हुआ है? अगर अच्छा कह रहे सर मैं बताता हूँ, खुद ही पूछ गए। अगर क्वेश्चन में लीगल केस का जिक्र तो हो लेकिन ये ना बताया हो कि कंपनी ने दूसरों के खिलाफ किया है कि दूसरों ने कंपनी के खिलाफ, तो क्या एक्सपेक्ट करेंगे? हाँ ये वो वाले, अब आपने भाई ने हाथ उठाया, हाँ इनको, तो फिर वो क्या, वो हम एज्यूम करते हैं कि दूसरे लोगों ने कंपनी के खिलाफ केस फाइल किया है, अगर कुछ मेंशन ना हो। वैसे क्वेश्चन में नॉर्मली मेंशन कर देता है, लेकिन अगर कभी क्लियर नहीं है तो आपने अज्यूम करना है कि दूसरे लोगों ने, हाँ क्योंकि उनका कंसेप्ट बिल्कुल ठीक है कि सर दूसरे लोगों ने अगर कंपनी के खिलाफ किया है उसकी रिकग्निशन का रूल डिफरेंट है, और अगर कंपनी ने किया है उसका डिफरेंट है, क्योंकि वो कंटिंजेंट एसेट कंटिंजेंट लायबिलिटी दोनों का रूल डिफरेंट होता है ना। क्लास नहीं होता। क्लास में कोई स्टूडेंट जो मुझे बता दे कि कब कंपनी के खिलाफ लीगल केस रिकॉर्ड किया जाएगा और कब कंपनी का जो दूसरों के खिलाफ जो लीगल केस किया है उसको रिकॉर्ड किया जाएगा।
कंटिंजेंट एसेट में रिकॉर्ड नहीं किया
नहीं अच्छा, आप लोग पार्टिसिपेट क्यों नहीं करते हैं? नहीं नहीं वाकई नहीं आता आपको? हाँ?
पैसे से आता है।
आ, आ, अच्छा आप लोग बाइक का पेट्रोल इकट्ठा कर रहे हो? ठीक है। कब लीगल के, अच्छा दो सवाल, पहला सवाल, दूसरे लोगों ने कंपनी के खिलाफ लीगल केस फाइल किया है, कंपनी कब डिस्क्लोज करेगी, कब रिकॉर्ड करेगी? एक मिनट है, पहले भाई जी जी बताएं।
सर अगर आउटफ्लो नॉट प्रोबेबल है लेकिन मेजरेबल है तो हम उसको डिस्क्लोज करेंगे।
अगर आउटफ्लो नॉट प्रोबेबल है, अगर आउटफ्लो नॉट प्रोबेबल या मेजरेबल है तो हम डिस्क्लोज करेंगे।
अगर प्रोबेबल एंड मेजरेबल है तो फिर प्रोविजन रिकॉर्ड करेंगे।
अगर प्रोबेबल एंड मेजरेबल है तो प्रोविजन रिकॉर्ड करेंगे। शाबाश। और अगर कंपनी ने दूसरों के खिलाफ केस फाइल किया, जैसे इंश्योरेंस कंपनी का केस था, हाँ
अगर वर्चुअली सर्टन है तो वर्चुअली सर्टन है तो हम रिसीवेबल डिस्क्लोज करेंगे।
शाबाश, अगर वर्चुअली सर्टन है तो रिसीवेबल रिकॉर्ड करेंगे। अगर इनफ्लो प्रोबेबल एंड मेजरेबल है तो डिस्क्लोज करेंगे।
डिस्क्लोज करेंगे।
और अगर प्रोबेबल नहीं पॉसिबल है, नथिंग। शाबाश, ये कहां से सीखा है? शाबाश, शाबाश, अब मैं भूल गया हूं, मैं भूल गया हूं। शाबाश शाबाश।
सर ये अभी अभी रिवाइज
चले भाई मैं बताएं, क्वेश्चन आंसर हो गया ना आपका क्वेश्चन, इनका क्वेश्चन देखें, मैंने बिला वजह इसके ऊपर 20 मिनट नहीं लगाया लिटिगेशन वाला, ये आगे चल के आने वाला केस स्टडीज में उसमें आपने डिसीजन करने होंगे। और कोई क्वेश्चन रिपोर्ट के हवाले से?
चार चीजें ऑडिटर रेगुलेटर के बिहाफ पे चेक करेगा।
जी जी
सर अगर रेगुलेटर ना भी कहे लेकिन ऑडिटर खुद ही तो बुक्स ऑफ अकाउंट वगैरह चेक करेगा अपने बिहाफ।
हाँ, शाबाश शाबाश। उन्होंने कहा सर ये जो आपने अदर रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स में चार मैटर कहे हुए ना, ये हम एसईसीपी के बिहाफ पे रिपोर्ट कर रहे होते हैं। फर्ज कीजिए अगर एसईसीपी नहीं कहता, ये काम हम तकरीबन तब भी तो कर रहे होते हैं, बिल्कुल तब भी कर रहे होते हैं, और अगर रिक्वायरमेंट नहीं होगी फिर भी ये सारे काम करेंगे, लेकिन फिर रिपोर्ट में इंक्लूड नहीं करेंगे, रिपोर्ट में इंक्लूड नहीं करेंगे। यह है स्टैट्यूटरी ऑडिट। अगर नॉन स्टैट्यूटरी जो हमारे सिलेबस में नहीं है, लेकिन अगर आप उसकी ऑडिट रिपोर्ट देखेंगे ना, वो एग्जैक्टली सिमिलर होगी, एग्जैक्टली एक एक असूल सेम होगा, एक फर्क होगा सिर्फ, हाँ लीगल वाला पैराग्राफ नहीं आएगा।
सर इनकी बेस पे ऑडिटर अपना ओपिनियन चेंज करेगा अगर
शाबाश। क्या अगर अदर रिपोर्टिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी में कोई गड़बड़ आ जाती है, जैसे proper books of accounts maintain नहीं की, ज़कात डिडक्ट करके डिपॉजिट नहीं की, अब जहां पे अब ये भी बारीक कंसेप्ट है, गौर से सुनिएगा। अगर ज़कात डिडक्ट करके डिपॉजिट नहीं करवाई, अगर proper books of accounts maintain नहीं की, या कोई और मसला है, क्वेश्चन भाई का ये है, क्या ऑडिटर अपना ओपिनियन मॉडिफाई करेगा?
मैनेजमेंट को बताएगा।
इसका जवाब है यस, लेकिन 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 फौरन फौरन सुने, लेकिन कौन सा ओपिनियन? क्या ओपिनियन ऑन फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो स्टार्ट में दिया है वो नहीं, वो नहीं, वो नहीं, अदर रिपोर्टिंग वाला ओपिनियन। यानी इसी सेक्शन के अंदर हम लिख देंगे proper books of accounts have been kept except for cash book which has been destroyed, which has been burned into fire. Clear हो गई बात? तो अदर, अदर रिपोर्टिंग रिस्पॉन्सिबिलिटीज में जो हम बातें बताते हैं वो भी मॉडिफाई हो सकती हैं, उनकी बेस पे भी ओपिनियन मॉडिफाई, लेकिन कौन से वाला ओपिनियन? उस पैराग्राफ का, मेन फाइनेंशियल स्टेटमेंट वाला नहीं। क्लियर हुई बात? और कोई क्वेश्चन? जी।
सर आपने कहा था हम लिखते हैं we have conducted the audit in accordance with IFRS। हम तब
We have conducted our audit in accordance with IFRS। सारे पैसे ले लो इससे, सारे ले लो। आइए खुदा का खौफ कर यार, मैंने I F, मैंने IFRS तो फॉलो करने हैं मैनेजमेंट ने फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाते हुए। हम ऑडिटर हैं, हमने I S, हाँ ठीक है,
आपने कहा था कि हम उसकी सारी रिक्वायरमेंट्स पूरी करें,
सारी रिक्वायरमेंट पूरी करेंगे, बिल्कुल बिल्कुल,
तो इसी तरह अब ये जो है ये वाला sir report on other legal and regulatory, इसमें लिखा हुआ है कि हमने जो इनको ये जो बनाई हुई है ना
हाँ जी ठीक है, लग गए समझ, अब ल-, लग गए समझ। सुन लो, इनका क्वेश्चन ये है, ये बेसिकली दो कंसेप्ट हैं, दोनों सेम है, इसलिए एक तो मेन एक्सप्लेन कर रहा हूँ, बाकी बोनस के तौर पे आपको बता रहा हूँ। मेन जो हमसे रिलेटेड है वो ऑडिट वाला है, अकाउंटिंग वाला नहीं है। हमने ऑडिट करना है आईएसएस के मुताबिक, लेकिन समटाइम्स कोई दो चार बातें ऐसी होती हैं जो लोकल लॉ कहता है भाई मेरी मानो, क्योंकि पाकिस्तान में लोकल रिक्वायरमेंट्स भी है, वो हमने देखना होता है एडिशनल है कि नहीं, ठीक है, कंफ्लिक्ट तो नहीं है। कुछ जगहों पे कंफ्लिक्ट पाकिस्तान में है, इसीलिए आप भी नोट कीजिए इस रिपोर्ट में कंफ्लिक्ट है तो हमने किसको फॉलो करना है, लोकल। जब लोकल लॉज को फॉलो किया तो कोई ये कह सकते हैं कि हमने आईएसएस के मुताबिक ऑडिट किया? नहीं, हाँ, इसीलिए आप नोट कीजिए यहाँ पे जो ऑडिटर रिस्पॉन्सिबिलिटी में किसी दूसरी जब बेसिस में कह रहा है ना वी हैव ऑडिटेड, वो ये नहीं कह रहा we have audited in accordance with international standards on auditing, वो कह रहा होगा कुछ इस तरह की बात, we have auditing standard as applicable in Pakistan. शाबाश, वो किस वजह से कह रहा है? इसी ल-, हाँ, फर्क की वजह से, फर्क की वजह से, ठीक है। वरना हम सारा ऑडिट करते हैं आईएसए के मुताबिक ही है, लेकिन जो कि वो दो चार रिक्वायरमेंट्स फॉलो नहीं करते, उस वजह से फिर हमें इजाजत नहीं है।
अच्छा अब ये तो रिक्वायर्ड, अब bonus concept, similar concept apply होता है मैनेजमेंट पे। मैनेजमेंट ने अगर सारे के सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स फॉलो किए हैं ना, फिर वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट के नोट्स टू द अकाउंट्स में लिख सकती है we have prepared financial in accordance with IFRS।
In accordance with IFRS.
लेकिन यहाँ पे भी अगर आप देखें, वो जहाँ पे कहता है ना मैनेजमेंट ने फाइनेंशियल प्रिपेयर किया है आईएफआरएस, क्योंकि कुछ रिक्वायरमेंट्स ऐसी हैं जैसे कंपनीज एक्ट का फॉर्मेट, हम आईएएस वन को फॉलो नहीं करते, फोर्थ शेड्यूल। अच्छा, रिक्वायरमेंट हालांकि सिर्फ एक है, लेकिन नहीं फॉलो किया स्टैंडर्ड को, तो स्टैंडर्ड कहता है चाहे एक रिक्वायरमेंट क्यों ना हो, आप मेरा नाम नहीं लिखे। आप देखिए इसमें भी उसने लिखा होगा, ये नहीं लिखा होगा मैनेजमेंट की जो आईएफआरएस के मुताबिक बनी है, लिखा होगा approved accounting standards as applicable in Pakistan, इस तरह के अल्फाज लिखे होंगे। वो इसी वजह से लिखे हैं कि कहीं पे कंफ्लिक्ट है और वहां पे हमने लोकल लॉ को ऊपर रखा है, तो आईएफआरएस माइंड करके उन्होंने कहा ठीक है करें उसको, नो प्रॉब्लम, लेकिन कंप्लायंस फिर शो ना करें आईएफआरएस के साथ। भाई ये बात समझ आ गई? और कोई क्वेश्चन? जी,
आपने स्टार्ट में कहा था कि अगर ऑडिट के बाद कोई फ्रॉड आता है तो आपको तब तक स्टैंडर्ड प्रोवाइड करेगा, सिक्योरिटी देता है कि आप उसके अकॉर्डिंग फाइल करें। अब जैसे यहाँ पे हम पाकिस्तान लॉ को लेके आ रहे हैं बीच में स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग, फिर अब स्टैंडर्ड
उनका क्वेश्चन ये है कि सर आपने आईएसएस को फॉलो नहीं किया, अगर पाकिस्तान लॉ को फॉलो किया और अब कोई फ्रॉड सामने आ जाता है तो अब हमें क्या प्रोटेक्शन आईएसए की होगी? वो आईएसए की नहीं होगी, आईएसए के बापू की होगी। पाकिस्तान में जो लॉ है, जब हमने लॉ की बात मानी तो आपका क्या ख्याल है लॉ हमें प्रोटेक्ट नहीं करेगा? लॉ प्रोटेक्ट करेगा, करेगा, ठीक है जी।
सर कल आपने इस वक्त बताया था कि जो ऑडिटर जब
अच्छा एक मिनट, रिपोर्ट से रिलेटेड कोई और क्वेश्चन है आपका? रिपोर्ट के सारी अच्छी बिची क्लियर होगी? जी जी।
Sir,
अच्छा हाँ, ओपिनियन पैराग्राफ में उसने जो पांच एलिमेंट है ना उनका दो दफा जिक्र कर दिया है। हमने जो आईएसए की रिपोर्ट पढ़ी थी ना, उसमें पहले पैराग्राफ में पांच एलिमेंट थे, दूसरे में तीन है। अच्छा इसमें भी ऐसा ही है, पहले ऊपर उसने पांचों सारे एलिमेंट बताए हैं पहले पैराग्राफ में, और दूसरे पैराग्राफ के एंड पे वो तीन ही बताए हैं, लेकिन दूसरे पैराग्राफ के स्टार्ट में दोबारा पांच बता दिए। तो हाँ बिल्कुल ये कंपनी लॉ की वजह से फर्क है। उस, उसने, उसने सेकंड पैराग्राफ में सिर्फ एक लफ्ज में समेट दिया था फाइनेंशियल स्टेटमेंट। यहाँ पे उसने, क्योंकि आईएसए ये कहते हैं यार ऊपर वाले पैराग्राफ में बता तो दिया फाइनेंशियल स्टेटमेंट में पांच चीजें कौन सी हैं, तो दूसरे पैराग्राफ में दोबारा फाइनेंशियल स्टेटमेंट का लफ्ज यूज कर लेता हूँ, यूजर को पता चल जाएगा क्या है। लेकिन कंपनी एक्ट ने कहा नहीं, दूसरे पैराग्राफ में भी दोबारा सारी पांचों चीजें दो, तो कोई इशू नहीं। अगर एग्जाम में आपको रिपोर्ट का फॉर्मेट दे, एक जगह पे भी पांचों चीजें पूरी होगी, आपने कहना ठीक है। और कोई क्वेश्चन?
sir, other information वाला पैराग्राफ है, उसमें हम ऑडिटर को डायरेक्टर रिपोर्ट वगैरह को डिस्कस करें, यानी कि वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट के साथ हमें पहले मिलेगी तो लेकिन आपसे मैं पहले भी पूछा था कंपनी लॉ में हमने।
इसको छोड़ दे। देखें अदर इंफॉर्मेशन आपने अज्यूम करना है, अदर इंफॉर्मेशन हमें रिपोर्ट साइन करने से पहले मिल जाती है। ये हमारे सिलेबस में नहीं है भाई, इसमें ना पूरा स्टैंडर्ड है I S S seven twenty, जो कहता है कभी इंफॉर्मेशन आपको पहले मिलती है, कभी बाद में मिलती है, कभी आधी पहले मिलती है, कभी आधी बाद में मिलती है। ये सारी कहानी तो सी फाइव के लिए भी कुछ छोड़ दे भाई, सारा कुछ इधर ही है। CAF की फीस में सी फाइव भी बढ़ देंगे यार, ऐसे तो ना करें। हम्म, अदर इंफॉर्मेशन बस इतना ध्यान में रखें, हमें पहले पहुंच जाए भाई। क्लियर यहाँ पे कोई इशू था? चलिए अब रिपोर्ट हमारी खत्म हो गई, सबसे अहम, और हमने बहुत सी केस स्टडीज भी डिस्कस कर ली हैं। अब कल या परसों के लेक्चर में आपको केस स्टडी की असाइनमेंट मिलेगी, जहनी तौर पे तैयार हो जाए। और जितनी मैंने टिप्स बताई हुई हैं आपको, एग्जाम्पल्स वगैरह नोट करवाई, ये चार वाली, ये तीन वाली, जो भी एग्जाम्पल मिस स्टेटमेंट की स्कोप लिमिटेशन, इसको रिवाइज कर लें एक दो दिन में, क्योंकि अभी आगे इसको सारी, सारा ऑडिट जो हमने आज तक सीखा है अब उसको यूटिलाइज करने का टाइम आ गया, ठीक है। तो कल या परसों के लेक्चर में असाइनमेंट आपको मिलेगी, ठीक है जी। आज का लेक्चर यहाँ खत्म करते हैं हम, अल्लाह हाफिज।